भारत में बादाम और अख्रोट जैसे सूखे मेवे का उत्पादन भले ही ज्यादा नहीं होता हो लेकिन खाने वालों की कमी नहीं तबी तो यहां के बादार में चीन और अमरिका जैसे सूखे मेवे के बड़े निर्यातक देशों की हमेशा दिल्चस्पी रही है इसी क्रम में अब चीली का नाम भी जुड़ गया है दरसल इस साल चीली सरकार बड़े पैमाने पर भारत में अख्रोट को पेश करने की योजन बना रही है और इसकी शुरुवात हो चुकी है यूँ तो अख्रोट की पादन में चीन नमबर वन है लेकिन यहां अधिकतर अख्रोट अमेरिका के कैलिफोनिया से आता है वहां अख्रोट की तुड़ाई सितंबर से नुमर के बीच होती है और फिर उसकी प्रोसेसिंग की जाती है जिसे स्मुद्री मारक से भारत आने में लगबग एक से दो महीने लग जाते हैं मतलब भारत में दिवाली तक यह ख्रोट साल भर पुराना हो जाता है इसलिए इसमें कसैलापन बढ़ जाता है वहीं चिली के भारत में राज़दू जुआन एंगलो बताते हैं कि दक्षिन गुलाग में है इसलिए वहां ख्रोट की तुडाई का मौसम मई से जुलाई के बीच है इसकी प्रोसेसिंग अगस दिसंबर तक हो जाती है इसके बाद अगले कुछ दिनों में इसका कंटेनर भारत आ जाता है अक्तूबर में यहां त्योहारी मौसम शुरू होता है और उस समय बिल्कुल ताज अख्रोट आपके पास होगा ऐसा उनका कहना है उनका कहना है कि चिली के पूरों में एंडिस परवत माला पस्चिम में परशांत महसागर उस्तर में अटाकामा रहिगिस्तान और दक्षिन में अंटाकार्टिका है इनकी वजह से चिली में प् पादक और निर्यातक संग ने चिली के विदेश मंत्राले की संस्ता एडिक वैल्यू एंड डाइवर्सिफिकेशन टू दे कंट्री कल्चर प्रोडेक्ट अंड सर्विस के सेयोग से भारतिय बाजार में परवेश करने की घोशना की है उनका कहना है कि चिली के अखरोट सबसे बड़ा निर्यातक है चिली चिली नट के चेर्मेन एंड मंडो वाल्डे रामा का कहना है कि चिली दक्षिन गुलाग में अखरोट का सबसे बड़ा निर्यातक देश है हलाकि पूरी दुनिया में देखे तो इसलिए अखरोट का दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक है चिली के अखरोड दुनिया भर में सब्तर से अधिक देशों में निर्याद किये जा रही है। अब भारत उनके लिए सबसे तेजी से उभरते हुए बजारों में से एक है। बहराल हो जाए तैयार अब मिलेगा त्यहारों पर चिली का अखरोड। Bureau Report Market Times टीली